ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है doctorpatientrelationship और उसके साथ साथ हम एक और छोटा सा टॉपिक कर लेंगे आज, that is doctor nurse relationship. ठीक, क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर का अगला topic, that is doctorpatientrelationship and doctor nurse relationship. तो भाई मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर में इससे पहले हमने बहुत सारे टॉपिक किए हैं, that is community health, social behavioural science, society, culture, custom, social pathology, social survey, social problem, psychology, behaviour, habits, personality, attitude, learning, intelligence, और फिर बहुत इंपॉर्टेंट दो topic, that is social organisation and family. उसके बाद एक थ्योरी के लिए बहुत important topic, that is cultural factors in health and diseases. इसके बाद शुरू करते हैं। देखो, अगर ये टॉपिक्स आपको देखने हैं तो आपको, अ, प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाली प्लेलिस्ट खोलेंगे तो ये सारे टॉपिक्स के अलग-अलग videos along with their notes आपको वहां पे मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर का अगला topic, that is doctorpatientrelationship and doctor nurse relationship. अब भाई doctorpatientrelationship का मतलब क्या होता है? doctorpatientrelationship का सीधा-सीधा मतलब ये होता है कि कैसे एक डॉक्टर बेहतर तरीके से कम्युनिकेट करता है पेशेंट से, जिससे कि पेशेंट अपनी सारी परेशानियां, अपने सारे साइन एंड सिम्टम्स, सारे सिम्टम्स बता पाए डॉक्टर को, और डॉक्टर जो भी उसका क्योर या ट्रीटमेंट बोले वो पेशेंट पूरी तरह से समझ पाए और उसको लागू कर पाए। दैट इज एक्चुअली कैसे डॉक्टर को कम्युनिकेट करना चाहिए पेशेंट से, और दैट इज ओनली कि जिस पे डिपेंड करता है doctorpatientrelationship. समझ गए? तो एक सक्सेसफुल डॉक्टर कौन है? एक सक्सेसफुल डॉक्टर वही है जो बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करता है अपने पेशेंट से कि भाई जो बात वो पेशेंट तक पहुंचाना चाहता है वो पेशेंट समझ जाए आसान भाषा में, और पेशेंट जो डॉक्टर दवाइयां लेने को बोलता है वो डॉक्टर को दवाइयां ले भी ले पेशेंट, और अपनी सारी परेशानियां खुल के डॉक्टर को बता पाए। That is a successful doctor communicating with a patient. समझ गए? वो हमने ये तो बोल लिया कि भाई उसको कम्युनिकेट करना है, मगर ये जो कम्युनिकेशन होता है डॉक्टर और पेशेंट के बीच का, ये कौन-कौन से लेवल पे होता है या किस-किस तरह से होता है? तो मुख्यतः ये जो डॉक्टर और पेशेंट के बीच का कम्युनिकेशन होता है ना, मुख्यतः तीन लेवल्स पे होता है। एक होता है इंटेलेक्चुअल प्लेन पे कि भाई डॉक्टर जो है वो पेशेंट के जितना भी उसको जानकारी है, जितना भी उसको ज्ञान है, उस लेवल पे जाके उसको आसान भाषा में समझाए।
कम्युनिकेशन होता है इमोशनल प्लेन पे कि जो डॉक्टर है वो पेशेंट की सारी परेशानियों को समझे, सहानुभूति पूर्वक उसकी सारी बातों को सुने और फिर अपनी बात रखे। और ये जो कम्युनिकेशन होता है ये कल्चरल प्लेन पे भी होता है कि जो डॉक्टर है उसको पता होना चाहिए कि जिस जगह पे वो अपनी सर्विसेज दे रहा है उस जगह के कस्टम्स और कल्चर क्या है, उनको ध्यान में रखते हुए ही उसको पेशेंट से बात करनी है। ठीक, तो जो कम्युनिकेशन होता है वो तीन लेवल पे होता है, इंटेलेक्चुअल प्लेन, इमोशनल प्लेन और कल्चरल प्लेन। इसको कैसे याद रख सकते हैं? कम्युनिकेट करने के लिए हम क्या करते हैं, आईईसी एक्टिविटीज करते हैं। नॉर्मली तो ये हेल्थ एजुकेशन वाले चैप्टर में आप आईईसी एक्टिविटीज पढ़ोगे, वहां पे इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन होता है, लेकिन यहाँ पे कम्युनिकेट करने के लिए हमने आईईसी किया। I is for intellectual, E is for emotional and C is for cultural. तो कम्युनिकेट करने के लिए आईईसी करो, ऐसे याद रख सकते हो। ठीक, अब समझते हैं कि भाई इंटेलेक्चुअल प्लेन क्या होता है। देखो, इंटेलेक्चुअल प्लेन का मतलब होता है कि जो डॉक्टर है पेशेंट की जितनी भी परेशानियां हैं, जो भी उसको सिम्टम्स बता रहा है, उनको अच्छे से सुनने के बाद एक बहुत ही आसान भाषा में उसको पेशेंट को समझाए, बहुत ही सिंपल टर्म्स में। जब पेशेंट की कंडीशन के, सबसे पहली चीज तो यही होती है ना भाई कि पेशेंट को पता होना चाहिए कि उसको हुआ क्या है। तो डॉक्टर को पहली चीज तो इतनी आसान भाषा में पेशेंट को समझाना चाहिए कि वो समझ पाए। बहुत ही सिंपल और आसान भाषा में डॉक्टर को पेशेंट को उसकी परेशानी के बारे में समझाना चाहिए कि भाई आपको ये ये बीमारी है, ये ये चीजें करोगे तो आप ठीक हो जाओगे, ये ये दवाइयां लोगे तो आप ठीक हो जाओगे। कई बार ऐसा होता है ना कि डॉक्टर को इन सब चीजों से मतलब ही नहीं होता। डॉक्टर क्या करता है कि हाँ भाई आ, आपको लिम्फोसार्कोमा ऑफ द इंटेस्टाइन है और आपको ये दवाई लेनी पड़ेगी, these are the test you have to do, और पेशेंट को एक्चुअली कोई समझ ही नहीं आ रहा। पेशेंट घर आएगा, बोलेगा यार वो कुछ पेट की बीमारी के बारे में बता रहे थे, बाकी उसको कुछ समझ में नहीं आएगा तो वो आगे क्या बताएगा। तो that is where intellectual plane पे कम्युनिकेशन हेल्प्स कि डॉक्टर को बहुत ही आसान भाषा में पेशेंट को समझाना है उसके लेवल पे जाके। याद रखना, पेशेंट जो है बहुत कई बार बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते हैं, कई बार काफी इलिटरेट भी होते हैं, तो हमको ऐसे नहीं कि हाई फाई भाषा में समझाना है, बहुत ही सिंपल भाषा में उनके लेवल पे जाके उनको समझाना है, एकदम सिंपल टर्म्स में कि देखिए आपके पेट में जो अतड़ियां हैं उसमें ये ये परेशानियां हो गई हैं, उस वजह से आपको ये साइन एंड सिम्टम्स आ रहे हैं, आप ये ये चीजें करोगे, ये ये दवाइयां खाओगे तो ठीक हो जाओगे। बहुत आसान भाषा में समझाना है, समझ गए।
अब प्रॉब्लम क्या होती है, ये हम इंटेलेक्चुअल प्लेन में बोल तो रहे हैं कि आपको बात करनी है आसान भाषा में, मगर आज की डेट में अगर बात करें ना कि जो आज की डेट में जो प्रैक्टिशनर्स हैं जिन्होंने मॉडर्न मेडिसिन पे पढ़ाई की है, कई लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ही वेल टू do family से हैं, अच्छे खासे रईस परिवारों से हैं। अब जो ये रईस परिवारों से है, वेल टू do family से है ना, ये आधे से ज्यादा टाइम तो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड तरीके से रहते हैं कि भाई एकदम सूट बूट में आया कन्हैया टाइप, ठीक है। अब बहुत ही सोफिस्टिकेटेड टाइप में रहते हैं। अब ये जो सोफिस्टिकेटेड लोग हैं ना, इनके पास जब पेशेंट आते हैं तो पंगा क्या होता है, अब ये जो पेशेंट आते हैं, कई जो होते हैं बहुत ही अनपढ़ होते हैं या पढ़ लिख नहीं सकते हैं, इलिटरेट होते हैं, हाई फाई चीजें उनको समझ में नहीं आती हैं। और प्रॉब्लम क्या है, ये जो सोफिस्टिकेटेड लोग हैं ये इंटेलेक्चुअल लेवल पे जा नहीं पाते क्योंकि ये खुद ही हाई फाई जिंदगी जिए, उनके लेवल पे जाके बात कैसे करेंगे। तो पंगा क्या होता है, ये जो सीधा साधा सा गरीब इंसान है ये डॉक्टर की बात समझ नहीं पा रहा है और अपनी परेशानियां उसको समझा नहीं पा रहा है। और ये जो hi fi well to do family का सोफिस्टिकेटेड हमारा डॉक्टर है, ये पेशेंट की गांव वाली सीधी साधी सी भाषा समझ नहीं पा रहा है और अपनी आपको समझा नहीं पा रहा है कि उसको कैसे क्या-क्या दवाइयां लेनी है। तो ये पंगा होता है आज की डेट में मेडिकल प्रैक्टिशनर्स में और पेशेंट्स में, और जिसको कहते हैं सोशल डिस्टेंस। ये टर्म याद रखना, सोशल डिस्टेंस किसको कहते हैं, वाइवा में आता है। तो क्या समझ में आया सोशल डिस्टेंस से कि जो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड टाइप के डॉक्टर्स होते हैं, हाई फाई टाइप के रहते हैं, वो जो इलिटरेट मास या पेशेंट्स होते हैं उनके लेवल पे जाके बात कर नहीं पाते हैं, और जो पेशेंट है वो डॉक्टर के लेवल पे आके बात नहीं कर पाता है। तो दोनों ना डॉक्टर समझा पाता है कि कौन सी बीमारी है, ना पेशेंट समझा पाता है क्या क्या परेशानियां हो रही हैं, ना डॉक्टर की बात पेशेंट को समझ में आती है, ना पेशेंट की बात डॉक्टर को समझ में आती है। तो कम्युनिकेशन ढंग से हुआ ही नहीं, तो doctorpatientrelationship बने ही नहीं, तो फिर कुछ ना होने वाला। समझ गए? That is communication on intellectual plane. बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, इसको समझ, समझना, क्योंकि आपको वाइवा में समझाना पड़ता है। उसके बाद आता है communication on an emotional plane. Emotional plane का मतलब ये होता है, देखो जब पेशेंट आपको परेशानियां समझा रहा है ना अपनी, तो आपके पास एक सिंपैथेटिक ईयर होना चाहिए, आपको सिंपैथी रखनी चाहिए पेशेंट से, स्वानु-, सहानुभूति रखनी चाहिए आपको पेशेंट से कि भाई आप उसको ठंडे दिमाग से उसकी सारी परेशानियों को सुने, समझें, उसको दिलासा दें, नहीं नहीं ठीक हो जाएगा, ये सारी परेशानियां जो है अभी ठीक हो जाएंगी, मैं आपको ये दवाइयां दूंगा, देखना दो दिन के अंदर बुखार उतर जाएगा, देखना तीसरे दिन से आप चंगे हो जाओगे, चौथे दिन आ, आके मिठाई खिलाओगे। अच्छे से उसकी इमोशनल प्लेन पे जाके उसकी बातों को सुनना चाहिए, डॉक्टर को समझना चाहिए, और फिर क्या-क्या चीजें उसको करनी चाहिए वो उसको पेशेंट को और रिलेटिव्स को सारी चीजें बतानी चाहिए। मगर पंगा क्या होता है, ऐसा होता है क्या?
ऐसा थोड़ी होता है। अगर तुम जाओगे ना, प्रैक्टिकली स्पीकिंग, तुम जाओगे, पेशेंट आया, हाँ भाई क्या परेशानी है, अच्छा बुखार आ रहा है, ठंड देख के बुखार आ रहा है क्या, अच्छा ठंड देख के बुखार आ रहा है, ठीक है, जब बुखार होता था पसीना, मतलब पेशेंट को तो बोलने नहीं दे रहा है, पेशेंट तो इतनी परेशानियों से गुजर रहा है, अब डॉक्टर साहब क्या बताए, अरे कुछ ना बताओ यार, तुमको जो हो रहा है वो बताओ जल्दी से, अगला पेशेंट भी खड़ा है वहां पे, हाँ ठीक है ये दवाइयाँ खा ले लेना, चलो जाओ। बेचारा पेशेंट बोलेगा मेरा दर्द तो समझा ही नहीं पेशेंट ने, वो कहाँ से मेरा दर्द दूर करेगा। तो यहाँ पे आता है इमोशनल प्लेन पे कम्युनिकेशन करना, कि आप उसको पूरी सिंपैथी दिखाओ, पूरी सहानुभूति रखो उसके साथ, तो ना आप ऐसा करोगे तो पेशेंट भी खुल के आपको सारी बातें बता पाएगा। अगर आप एक सिंपैथिक ईयर रखोगे तो पेशेंट भी अपनी कंप्लेंट्स को खुल के बता पाएगा, और पेशेंट के साथ जो अटेंडेंट्स आए हैं, रिलेटिव्स आए हैं, वो भी खुल के आपको हिस्ट्री दे पाएंगे। तब तो जाके आप समझोगे कि क्या परेशानी है पेशेंट को, तब जाके आप उसका हेल्प बताओगे। तो इमोशनल प्लेन पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है कम्युनिकेशन, याद रखना, ओके। उसके बाद आता है कल्चरल प्लेन पे कम्युनिकेशन करना। अब डॉक्टर ना, डॉक्टर जो जब प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं या फिर किसी हॉस्पिटल में जाते हैं, तो उनको ना डॉक्टर को जहां पे वो अपनी सर्विसेज दे रहा है उस जगह के या उस जगह पे रहने वाले लोगों के कल्चर और कस्टम से बहुत अच्छे से रूबरू होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ना अगर डॉक्टर को पता ही नहीं है वो किन लोगों से डील कर रहा है तो पंगे हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक डॉक्टर है वो अपनी सर्विसेज दे रहा है, प्रैक्टिस कर रहा है एक कम्युनिटी में जहां पे ज्यादातर लोग वेजिटेरियन रहते हैं, अब उसके पास कोई मालनरिश्ड वो पेशेंट आया अपने बच्चे को लेके, बोला डॉक्टर साहब इसका वजन नहीं बढ़ रहा है, डॉक्टर साहब इसको परेशानी हो रही है, बार बार बीमार पड़ जाता है। डॉक्टर साहब ने क्या बोला, अरे कुछ नहीं, इसको एक काम करिए, दो उबले अंडे खिलाइए, दिन में दो उबले अंडे शाम को खिलाइए और बढ़िया पाई का सूप पिलाइए, अरे इम्यूनिटी अच्छी हो जाएगी, बढ़िया हेल्थी हो जाएगा। डॉक्टर की ना सुटाई हो जाएगी वहां पे। दादा वो वहां पे नॉन वेजिटेरियंस लोगों से डील कर रहा था, इन्हें नॉन वेजिटेरियन चीजें बता दी, बहुत सारी चीजें हैं। तो डॉक्टर को पता होना चाहिए जहाँ पे वो सर्विसेज दे रहा है वहां के लोगों का कल्चर क्या है, कस्टम क्या है, रीति रिवाज क्या है, ठीक है। तो इन सारी चीजों से अगर उसको ज्ञान होगा कि किन, किन लोगों से कैसे डील करना है, तो बेहतर तरीके से वो पेशेंट से डील कर पाएगा, प्लस उनकी परेशानियों को बेहतर तरीके से दूर कर पाएगा और पिटने से भी बच जाएगा, ठीक। तो that is communication on cultural plane. अब अच्छी चीज पता क्या है कि अगर ये कर लिया तो ठीक है, नहीं कर पाए ना तो ऐसे समय में पेशेंट कहाँ जाता है, ये जो इंडिजिनस सिस्टम वाले डॉक्टर्स होते हैं या फोक सिस्टम वाले ना, इन लोगों के पास जाके ज्यादा खुश रहते हैं पेशेंट्स। क्यों? Indigenous system of medicine, health care of the community वाले चैप्टर में आप जाओगे तो वहां पे हमने समझाया हुआ है, इसके अंदर आते हैं आयुष।
आयुष के अंदर क्या क्या आता है? A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddha, H for homeopathy. ये वाले जो डॉक्टर्स हैं ना, इनके पास जाके पेशेंट बड़ा खुश रहता है। क्यों? क्योंकि ये लोग जो होते हैं, खासकर जो गांव वाले एरियाज होते हैं ना, रूरल एरियाज, वहां पे इनकी प्रैक्टिस एक नंबर चलती है। क्यों? क्योंकि ना ये लोग वहीं रहते हैं, इनको पता रहता है कि वहां के जो लोग हैं, गांव के लोग हैं, वो कैसे हैं, किस तरह का रहन सहन है, उसी तरह से रह के उन लोगों के साथ बातें करते हैं। तो इसीलिए ना गांव साइड के एरियाज में ये जो इंडिजिनस सिस्टम या फोक सिस्टम ऑफ मेडिसिन वाले लोग हैं ना, ये ज्यादा प्रचलित रहते हैं, क्योंकि पेशेंट अपना जुड़ाव देखता है इनसे, पेशेंट अपने आप को रिलेट कर पाता है इन लोगों के साथ, क्योंकि ये लोग जानते हैं कि किस कल्चरल प्लेन पे बात करनी है, जो कम्युनिटी है उसके कल्चर या कस्टम्स क्या है, उस तरह से ये बात करते हैं। तो ये भी खुश, पेशेंट भी खुश, समझे? तो अगर आपको एक बेहतर कम्युनिकेशन करना है पेशेंट से, तो उनके कल्चरल प्लेन की भी आपको वैल्यू करनी पड़ेगी और उस लेवल पे आपको उनसे बात करना पड़ेगा। ठीक, तो ये तो हो गया भाई किस तरह से डॉक्टर को कम्युनिकेट करना है पेशेंट से, तीन लेवल पे, इंटेलेक्चुअल लेवल, इमोशनल लेवल और कल्चरल लेवल पे। ठीक है, उसके बाद थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि भाई doctorpatientrelationship की बात कर रहे हैं तो आपको एथिक्स तो मेंटेन करके रखना पड़ेगा, medicalethics कि भाई एथिकल बाउंड्रीज कुछ होती हैं doctorpatientrelationship के बीच में, उनको आपको कायम रखना पड़ेगा। अब ये जो medicalethics की हम बात करते हैं ना, ये आया कहाँ से? तो ना doctorpatientrelationship की जो सबसे मेन चीज है वो है medicalethics. और medicalethics जो आया है इसमें ज्यादातर चीजें उठाई गई हैं हिपोक्रेटिक ओथ से, चाइनीज और इंडियन ट्रेडिशन या चाइनीज और इंडियन मेडिसिन से। यहाँ से ज्यादातर जो medicalethics की चीजें उठाई गई हैं वो यहीं से उठाई गई है, Hippocratic oath, Chinese tradition, Indian tradition से। ठीक, अब ना आज की डेट में अगर हम बात करें तो यही जो medicalethics हैं इनमें और भी जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो देखने को मिल रहा है। ये मुख्यतः हो रहा है जो मेडिकल बायोटेक्नोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं उसके थ्रू, और इनफैक्ट जो ह्यूमन राइट्स के तहत सोशल चेंजेस हो रहे हैं उनको भी इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है medicalethics में। तो आपको याद रखना है कि भाई doctorpatientrelationship जो होती है उसको पूरी तरह से गवर्न किया जाता है medicalethics के द्वारा, जिसमें ज्यादातर पॉइंट्स उठाए गए हैं हिपोक्रेटिक ओथ, चाइनीज और इंडियन ट्रेडिशन से, और आज की डेट में ह्यूमन राइट्स और बायोटेक्नोलॉजी से भी उसमें चीजें डाली गई हैं। तो इनका आपको ध्यान में रखते हुए पेशेंट से डील करना है। ठीक, तो ये तो हो गया doctorpatientrelationship के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको पता होनी चाहिए कि भाई कैसे बात करना है, कैसे पेशेंट से डील करना है। थोड़ी सी जानकारी हम नर्सिंग के बारे में भी दे देते हैं कि भाई डॉक्टर और नर्सेज के बीच में क्या चीज कॉमन है, क्या नहीं है। तो देखो, जो मेडिसिन वाले हैं यानी कि डॉक्टर्स, जो नर्सिंग वाले हैं यानी कि नर्सिंग स्टाफ, दोनों का एक ही गोल या एक ही उद्देश्य होता है। वो क्या होता है? पेशेंट की हेल्थ को रिस्टोर करना या प्रिजर्व करना, यानी कि उनको बीमारी से बचाना या फिर अगर बीमार हो गए हैं तो उनको ठीक करना और उनकी स्वास्थ्य को वापस से रिस्टोर करना या वापस से अच्छा अच्छा कर देना। ठीक, ये मुख्य गोल होते हैं दोनों के ही, मेडिसिन वालों के भी यानी कि डॉक्टर्स के भी, नर्सिंग वालों के भी, कि भाई पेशेंट का स्वास्थ्य अच्छा हो जाना चाहिए, या तो बिगड़ना ही नहीं चाहिए, या बिगड़ गया है तो वापस अच्छा हो जाना चाहिए। अब यहाँ पे ना दोनों की थोड़ी थोड़ी सी अलग चीजें हैं। जो मेडिसिन वाले हैं यानी कि जो डॉक्टर्स हैं, उनका प्राइमरी रोल क्या होता है? उनका प्राइमरी रोल होता है कि भैया बीमारी को ढूंढ सके, डायग्नोज कर सके और उसको ट्रीट कर सके, उसको ठीक कर सके। यानी कि इनका मुख्य उद्देश्य क्या है? पेशेंट को क्योर करना, पेशेंट को ठीक करना, पेशेंट की बीमारी को ठीक करना, ये इनका मुख्य उद्देश्य है डॉक्टर्स का। जबकि जो हमारा नर्सिंग स्टाफ होता है ना, इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? पेशेंट का ख्याल रखना कि भाई टाइम से दवाई ले रहा है कि नहीं, उसके वाइटल सही चल रहे हैं कि नहीं, उसको जिस चीज की जरूरत है वो उसको मिल रही है कि नहीं। तो केयर प्रोसेस पूरी की पूरी नर्सिंग देखते हैं, जबकि क्योर प्रोसेस पूरी की पूरी डॉक्टर्स देखते हैं। तो ये थोड़ा सा फर्क है, याद रखना कि जो डॉक्टर्स हैं वो क्योर प्रोसेस पे डाल ध्यान देते हैं और जो नर्सिंग स्टाफ है वो केयर प्रोसेस पे। डॉक्टर्स पेशेंट को बीमारी से ठीक करते हैं और नर्सिंग स्टाफ पेशेंट को बीमारी से ठीक होने में मदद करते हैं और सारे ख्याल रखते हैं उनका। क्योर प्रोसेस, केयर प्रोसेस याद रखना, ठीक। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको doctornurserelationship में भी पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई थ्योरी एग्जाम में ना ये पटकी क्वेश्चन है, ये आपको ज्यादातर नहीं मिलेगा, कभी-कभी बहुत विरले, विरले ही पूछा जाने वाला सवाल है, बहुत कभी-कभी पूछा जाता है, हमेशा नहीं पूछा जाता है। तो थ्योरी एग्जाम में अगर इस पे कोई शॉर्ट नोट आएगा तो I guess कि इस पे वेरी शॉर्ट नोट आने के चांसेस होते हैं और बहुत कम चांसेस होते हैं, हमेशा नहीं आता है। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे सीधा-सीधा पूछ लिया जाता है कि भाई किन-किन लेवल पे आपको कम्युनिकेट करते आना चाहिए डॉक्टर को पेशेंट से और उनको समझाओ, ये आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है, ठीक। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो मेरे को ये मिला था कि जो तीन लेवल ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, तो इंटेलेक्चुअल प्लेन पे, इमोशनल प्लेन पे और कल्चरल प्लेन पे। एक तो मेरे को एमसीक्यू ये मिला था। दूसरा, जो इंटेलेक्चुअल प्लेन पे कम्युनिकेशन होता है उसमें क्या करना चाहिए, तो उसमें इजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन करना चाहिए पेशेंट को उसकी कंडीशन। ये दो एमसीक्यूज तो मेरे को मिले थे, तो आपको पता होना चाहिए।
जो एमसीक्यू बन सकता है डॉक्टर नर्सिंग रिलेशनशिप में, उसमें एक एमसीक्यू तो ये बन सकता है कि भाई डॉक्टर्स का मुख्य रोल किसमें होता है, तो क्योर प्रोसेस में, जबकि नर्सिंग स्टाफ का मुख्य रोल किसमें होता है, तो केयर प्रोसेस में। क्योर प्रोसेस और केयर प्रोसेस, इस पे आपको एमसीक्यू बन सकता है। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको doctorpatientrelationship और doctornurserelationship में पता ही होनी चाहिए। Thank you.